लॉजिक बेडिए 90 देज के D28 की जो प्रॉब्लम थी उसका नाम था चेस फॉर 3 जो कोट फोर्से से लिए गई है चेक करते हैं प्रॉब्लम क्या कहती है कहती है कि तीन दोस्त हैं जो अपस में चेस खेल लाएं एक टाइम पे दो ही प्लेयर चेस खेल सकते हैं यह हम सबको पता है दो विनर गेट 2 पॉइंट, दो लूजर गेट 0 पॉइंट इन केस ओफ ड्रॉब्लम बोथ प्लेयर गेट 1 पॉइंट इच ड्रॉप पे दोनों एक एक पॉइंट पाजाएंगे विनर 2 पॉइंट पाएगा, लूजर 0 पॉइंट पाएगा note that the same pair of players could have played any non-negative number of times, possibly 0 it is also possible that no game were played at all इसका मतलब कोई भी प्लेयर कितनी बार भी खेल सकता है आपस में suppose A, B, C तीन प्लेयर है तो A, B हो सकता है एक बार खेले, दो बार खेले या एक भी बार नहीं खेले वो उनकी मर्जी है now you have been told their scores after all the games were played were P1, P2, P3 ये तिनों scores है जो आपको question में given होगे अच्छा एक condition भी given है कि P1 हमेसा छोटी होगी P2 से और P2 हमेसा छोटा होगा P3 से ये condition ध्यान रखना, जो question होते है, code forces के या logic building के कभी कोई question होते है, उन्हें जो condition given होती ही, उन्हें सबसे पहले ध्यान में रखना होता है now question बोला है, find the maximum number of draws that would have happened and print it if there is not any way to obtain P1 and P2 as a result of a non-negative number of games between the three players, print minus 1 यानि हमें बताना है कि maximum किते number of draws possible है कैसे भी खेले हमें मतलब नहीं है, हमें बस यह बताना है, maximum किते draws possible है और अगर P1, P2, P3 कुछ ऐसे given है, such that कोई possible answer ही नहीं बनता, कोई possible points ही नहीं बनते उस case में हमें minus 1 print करना है, test case देखते हैं, उससे काफी को समझ में आएगा input में T की value 500 है, तक है और P1, P2, P3 के उपर यह जो condition है, यह हमारे पास given है the score of the three players sorted in non-decreasingly, output for test case, print one number, हमें one number print करना है, maximum possible number of draws, that could have happened, या फिर minus 1 अब जरा test case देखते हैं, उससे समझ में आ जाएगा, 0, 0, 0, 3 बने, let's write, 3 बने हैं हमारे पास तीन बन्दे हैं, अपना P1 है, P2 है, P3 है, नाम आप, कुछ भी ले सकते हो, अपनी मर्जी से इनकी points given है, 0, 0, 0, हमें बताना है कि कितने maximum number of draws possible है क्या-क्या हमें पता है, हमें तो, पहले तो condition जो given होगी, P1 हमें साच छोटा होगा, या बराबर होगा P2 से छोटा होगा, या बराबर होगा, P3 से ये question में given होगा next चीज हमें given है, कि जो winner होता है, उसे 2 point मिलते हैं, loser को 0 point मिलते हैं और जो draw हो जाता है, तो आपको 1 point मिलते हैं, दोनों को 1 point मिलते हैं अब यहाँ पर 3 ही 0 given है, इसका क्या मतलब है, कोई भी जीता नहीं होगा जीता नहीं होगा, इसलिए किसे के पास point नहीं है अब कोई भी जीता नहीं है, इसका एक ही case हो सकता है कि कोई भी match खेले नहीं गए, 0 matches हुए और 0 draws ही possible है, तो हमारा answer 0 आ जाएगा, एक case लेते हैं, 0, 1, 1 का यहां हम analyze कर सकते हैं, ओके, P3 का एक point है, यानि P3 एक draw कर सकता है चीक है, P2 के पास एक point है, यानि P2 भी एक draw कर सकता है तो क्यों ना, P2, P3 के साथ एक match खिलवा लिया जाए, और दोनों को draw करा दिया जाए, एक एक point दोनों को मिल जाए और P1 अकेला, बिचारा अकेला रह जाए, और maximum number of draws कितने possible हो जाएंगे, 1 चुकि हमारा answer होगा, 1 थर्ड case देखते हैं, थर्ड case कहा रहा है, 1, 1, 1 तो इसका मतलब P2, P3 दोनों के एक point होगे, है न, P1 अकेला बच गया न, P1 के पास एक point possible ही नहीं है, क्योंकि अगर P2, P3 खेलें, तो इनके पास एक point होगे, उस case में P1 के पास 0 होना चाहिए, क्योंकि ये किसी से खेला ही नहीं, और किसी और के points है भी नहीं, इक्स्रा valid case है, उस case में हम minus 1 अपना प्रिंट कर देंगे, now same 3, 4, 5, 1, 1, 10, तो देखो यार, कोई भी logic बिल्ड करना है, कोई भी ऐसे question आते है न, तो best तरीका होता है, कि आप बहुत सारे test cases ले लो, और उन पे check कर लो, जैसे 0, 0, 0, answer हमारा 0 होगा, 0, 0, 1 ले लो, ये possible ही नहीं है, क् क्योंकि मैं आपको वापस से बताता हूँ, जब भी कोई lose करेगा, उसे 0 point मिलेंगे, winner को हमेशा 2 point मिलेंगे, और जब draw होगा न, तो 1 point मिलेगा, पर 2 लोगों को 1 point मिलेगा, जैनि 1, 1, add the end, अगर आप P1, P2, P3 का summation करो, तो क्या ये हमेशा even आना चाहिए, है न, क्योंकि lose करने पे 0, add हो रहा है, win करने पे, तीनों में से किसी 1, add हो रहा है, और draw हो जाने पे, दो बंदों में एक-एक, add हो रहा है, यानि overall, 2 ही add हो रहा है, तीनों को मिला के, तो हमेशा आपका P1, P2, P3, क्या होना चाहिए, even हो valid input है, और हम minus 1 return कर देंगे, तो पहला मैंने case cover कर लिया, minus 1 वाला, अब हमें simply बस देखना है, कि maximum number of draws कित्ते possible है, 0, 1, 1 कर लो, इस case में देखो, P2, P3 आपस में एक match खेल के draw करा सकते हैं, तो 1 maximum number of draw, 0, 2, 2 कर लो, इसमें 2 maximum draw हो सकता है, P2, P3 दो match आपस में खेले और दोनों draw हो जाए, 3, 3 कर लो, 3 draw हो सकता है, एक case ले लो, 003, या ले लो, 004, क्या कोई draw possible है, देखो, कोई draw possible है, P1, P2, P3, कोई draw possible है, draw होने का मतलब है, कि दोनों बंदों को एक point में लेगा, बट सिर्फ P3 के point है, वो भी 4, P1, P2 के पास कोई point ही नहीं है, यानि P1, P2 कभी जीते ही नहीं होंगे, तो इस case में हमेशा P3 जीता होगा, तो आप कितने draw करा सकते हो, 0, maximum number of draw हम 0 ही करा सकते हैं, और case देखते हैं, 008 पे, इस पे भी 0 हो जाएगा, 009 पे, इस पे भी 0 हो जाएगा, 019 पे, कितना होगा, 1 होगा, क्योंकि P1, P2, P3, P2, P3 का एक match होगा, हम करा सकते हैं, जिसमें P2 और P3 को draw करा सकते हैं, P2 को एक point मिलेगा, और P3 को एक point मिलेगा, P3 के बचे 8 point, अब 8 point ये कैसे भी होसिल कर सकता है, जीत के, तो mainly depend करता है, P1, P2 के पास कौन-कौन से number है, क्योंकि P3 अकेला किसी से draw नहीं करा सकता, P3 अकेला जी कुछ test case और देखते हैं, क्या पता कुछ clear हो जाए, 2, 4, 12, जहां से देखना, 2, 4, 12, क्या P1, P2 को sum देखो तो यहाँ पे 6 है, क्या P1, P3 से सारी match draw करा सकता है, और P2, P3 से खेल के सारी match draw करा सकता है, यानि P1, P3 आपस में 2 match खेल लिए, दोनों draw करा दो, P1 को 2 point मिल गए, P3 को 2 point मिल गए, फिर P2, P3 का 4 match करा दो, draw करा दो सारी, P2 को 4 point मिल गए, P3 को भी 4 point मिल गए, 4, 2, 6, बचे इसके point extra 6, और इस 6 point को आप P3 किसी से भी करा के, P3 को 3 match जिता दो, और P3 के पास 6 point आ जाएंगे, चीक है, 2, 4, 10, इसमें भी आप 6, draw करा सकते हो maximum P1, P2 हमेशा P3 से खेल के, draw करा सकते हैं, थोड़ा और छोटा लेते हैं, 2, 4, 6, अभी भी possible है, 6, 2, 4, 5, यह तो invalid case हो गया, 2, 4, 4 लेते हैं, अब कितने possible हैं, यह देखो, अब कितने possible हैं, 4, 4, 8, 2, 10, अब आप देखो कि maximum 5 ही possible होंगे, कैसे? यह P1, एक एसे match खेलेगा, एक एसे match खेलेगा, दोनों draw करा देगा, तो इसके बाद हुए 2 point, और यह दोनों एक एक point पाएंगे, बचे 3, 3 point, और P2, P3 आपस में, 3 match खेल के draw करा सकते हैं, और इनके भी 3 point, यानि total 5 point, मैं क्या समझाने की कोशिश करा हूँ, वो देखना, जो मेरा P1, P2, P3 का score है, अगर P3 का score बहुत ज़्याद है, बहुत हाई है, तो P1, P2 हमेशा एक एक match खेल के, P3 से draw करा सकते हैं, ठीक है, कितरा हाई है, यह देखना है, 2, 4, 6 करा सकते हैं, 2, 4, 8, 6 match, 6 match, 2, 4, 10, 2, 4, 12, 6 match हो सकते हैं, हर जगे 6 match हो सकते हैं, कहा नहीं हो सक हो सकते हैं, 2, 4, 6 पे हो सकते हैं, बिल्कुल सही, क्या 2, 4, 4 पे 6 match हो सकते हैं, नहीं हो सकते हैं, यानि अगर P3 की value बड़ी है या बराबर है P1 प्लस P2 से, तो P1 प्लस P2 हमेशा एक एक match P3 से draw करा सकते हैं, और वही मेरा maximum number of draw होगा, दो case हो गई, पहला even वाला case निकाल ल अगर ऐसा नहीं है, तो मैं चेक कलूँगा P1 प्लस P2 अगर छोटी है या बराबर है P3 से, तो P1 प्लस P2 का जो भी समेशन होगा, वो मेरा answer हो जाएगा, ओके, थर्ड case देखते हैं, अगर ऐसा नहीं है, यानि P1 प्लस P2 की जो value है, वो P3 से छोटी या बराबर नहीं है, बड़ी है in the sense, तो उस case में हम कैसे देखेंगे, P1, P2, P3, 2 and 6, 8, इस case में आप देखो कैसे कर सकते हो, आपने इस 2 को लिया, दो match इंसे draw करा दिया, तो 2 draw हो गए, इसके पास अब remaining बच्चे 6 point, P2, P3 साथ में 6 point कर सकते हैं, total 8 draw हो सकते हैं maximum, ओके, यहाँ पे 8 draw हो गए, इस 16 है, draw कितने हैं, 8 है, वापस एक और case देखो, 4, 6, 8, अभी कितने draw हो सकते हैं, P1 मेरा, कितने match खेलेगा, यहाँ से 2 match खेलेगा पहले, तो इसके हुए 2 point, इनके और 6 point बचे भी, अब, अब P1, P2, P3 देखो, P1, P2, P3, P1 ने 2 match खेलिए, P1 के पास 2 point हो गए, P3 के पा पास 6 point थे अभी remaining, और P3 के पास अभी remaining 6 points थे, और P1 के पास अभी remaining 0 point है, अब P2, P3 आपस में 6 match किया सकते हैं, तो total कितने 6, 2, 8, और total कितना होगा, 8, 4, 12, 6, 8, 9, total 9 आपके answer आएंगे, तो कभी भी आप देखोगे न, कि अगर P1 plus P2, P3 से बढ़ा है, तो फिर बहुत कु possible है, क्या possible है, यह possible है, P1 plus P2 plus P3, divide by 2, यह मेरे total number of draws हम निकाल सकते हैं, कैसे भी आपस में combination बिठा सकते हैं, बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, बट at the end हम P1 plus P2 plus P3, divide by 2, यानि जितने भी points हैं, उतना draw करा सकते हैं, उसका half time draw करा सकते हैं, ताकि उसका double हमें point मिल सके, तो यह है मेरा पूरा logic, simple अगर मैं आपको यहाँ code, मैं code आपको provide गर दूँगा, यह video काफी लंबी हो गई है, इस वज़े से मैं simple बस आपको बस यहाँ पे logic बता रहूं, कि एगर P1 plus P2 plus P3, यह value odd है, तो answer है minus 1, अगर even है, तो दो case हो सकते हैं, P1 plus P2, मेरा छोटा है, यह बराब पर है P3 के, उस case में P1 plus P2, P1 सारे match draw करा सकता है, P2 सारे match draw करा सकता है, तो P1 plus P2 answer हो जाएगा, वरना सब कुछ possible है, अगर ऐसा है, तो बहुत सारे cases possible है, और total number और draw कितने हो जाएंगे, P1 plus P2 plus P3 and divide by 2, so यह पुरा logic, code मैं आपको provide कर दूँगा, पहले कुछ से try करो, comment पे java script, किसी भी language में, बट मैं अभी code नहीं provide कर रहा, आप खुछ से try करो, अपनी language में code लिको, हो जाए, मुझे बता ना, किसी को code चाहिए, comment में लिख देना, मैं code provide कर दूँगा, उसकी link, मिलते है अगले वीडियो में, नए day के साथ, तर तक के लिए, bye bye